जय हिंद टू ऑल डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे चैनल पर, The Tutors Academy के यूट्यूब चैनल पर। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज में I welcome you once again. Solution के साथ तैयार हूं इंग्लिश के क्वेश्चन का। CDS प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आया था आपका CDS सेकंड 2016 और सेंटेंस है रीऑर्डरिंग ऑफ वर्ड्स, या फिर आप बोल सकते हैं रीऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंसेस। क्या है? The ultimate hope will force the nations, राष्ट्रों को क्या करेगी? फोर्स करेगी। That the destruction, destructive nature of weapons, जो हथियार हैं उनका destructive nature, to give up war, जो युद्ध है उसको छोड़ देना है ना, या उसको नहीं करना, खत्म कर देना, हैज नॉट बीन फुलफिल्ड, वो फुलफिल नहीं हो सकी, वो फुलफिल नहीं हो सकी है। तो यहां पर जो मेन काम होता है आपका, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, पेयरिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है, पेयरिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर आप देखिए, यहां पर किस चीज के लिए फोर्स हो रहा है भाई, नेशंस को, राष्ट्रों को या देशों को किस चीज के लिए फोर्स कर रहे हैं यहां पे हम? That the destructive nature of weapons, नहीं। क्या इसके बाद हैज नॉट बीन फुलफिल्ड आ सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि यहां पर विल लग रहा है और फिर यहां पे हैज नॉट का कोई लॉजिक ही नहीं है। क्या बचा? इस पी के बाद क्या आ जाएगा? क्या फोर्स करना है? Will force the nation to give up war, to give up war. एक पेयर मुझे मिला पी आर का। अब ये पेयर से होगा क्या, क्या कमाल करेगा ये पेयर, आप देखिएगा। पी आर यहां पर नहीं है, ऑप्शन नंबर सी में है, ऑप्शन नंबर डी में है और ऑप्शन नंबर बी में नहीं है। एक पेयर से मुझे क्या पता चला, एक पेयर से मेरे दो ऑप्शंस कट गए। अब बचे हुए दो ऑप्शंस में डिसाइड कर पाना और भी आसान हो जाएगा, है ना। देखिए पहला सेंटेंस अगर मैं डी को पढ़ूंगा, पी से शुरू हो रहा है, द अल्टीमेट होप, जो आशा है, विल फोर्स द नेशंस, क्या आशा नेशंस को फोर्स कर सकती है? वैसे पढ़ो आगे और, nations to give up war, war को त्यागने का, चलो यहां तक मैं मान लूं सही है। That the destructive nature of weapons has not been fulfilled, हथियारों का डिस्ट्रक्टिव नेचर फुलफिल नहीं हो पाया या फिर होप फुलफिल नहीं हो पाई। आप डिसाइड करो, इस सेंटेंस को पढ़ो, क्यों से स्टार्ट हो रहा है। The ultimate hope that the destructive nature of weapons क्या करेगा, will force the nations to give up war, कि भाई हथियार इतने डिस्ट्रक्टिव हैं, ये उनको क्या करे, फोर्स करे कि भाई वॉर में कुछ नहीं रखा। वो hope has not been fulfilled, वो आशा आज तक फुलफिल नहीं हो पाई है। Option number C will be your perfect and right answer. ठीक है, तो पेयरिंग इज इंपॉर्टेंट, आपको हमेशा बताता हूं, है ना। तो यही आपकी स्ट्रैटेजी, यही आपकी अप्रोच होनी चाहिए अगर आपके एग्जाम को आपने क्लियर करना है। ठीक है, तो जुड़े रहिए हमारे साथ, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और नोटिस जो आइकन है उस पर क्लिक कर दीजिए ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहें। ठीक है, चलिए मिलेंगे अगले क्वेश्चन में। जय हिंद, जय भारत।